अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my YouTube channel. अब मैं यहाँ आपको ये बताती हूँ कि आप अपनी ज़कात कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। दीनी इस्तिलाह में ज़कात का निसाब माल का चालीसवां हिस्सा यानी ढाई फ़ीसद है। अगर किसी के पास आठ तोले सोना है और उसने उसकी ज़कात कैलकुलेट करनी है तो वो कैसे करेगा? सबसे पहले तो आपको सोने का करंट रेट यानी मौजूदा रेट पता होना चाहिए। यानी फ़र्ज़ करें कि सोना आज की तारीख में एक लाख तीस हज़ार तोला है, तो आपने एक लाख तीस हज़ार को आठ से पहले मल्टीप्लाई करना है। ये अब आपके सोने की टोटल अमाउंट आपके सामने आ गई। अब आपने इसको चालीस से तकसीम कर देना है, यानी एक लाख तीस हज़ार मल्टीप्लाई बाय आठ, आपके पास टोटल आ गया दस लाख चालीस हज़ार। ये अब आपके टोटल सोने की अमाउंट है। इसको अब आप फोर्टी से डिवाइड कर लें तो आपकी ज़कात जो है वो कैलकुलेट हो जाएगी, यानी आपके आठ तोले सोने पे आपको छब्बीस हज़ार रुपया ज़कात पड़ रही है। इसी तरह अब आप चांदी की भी जो ज़कात है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें कि आज की तारीख में चांदी पंद्रह सौ रुपये तोला है, तो आपने पंद्रह सौ को साढ़े बावन से ज़रब दे देना है और उसको उसके बाद आपने चालीस से तकसीम कर लेना है। आपकी ज़कात की टोटल अमाउंट आपके सामने आ जाएगी। अगर किसी के पास एक लाख रुपया है तो आप एक लाख को चालीस से तकसीम कर लें तो आपकी ज़कात पच्चीस सौ रुपया होगी। इसी तरह आप अपनी जितनी भी अमाउंट है उसकी calculation करके ज़कात निकाल सकते हैं आसानी से। है कि ज़कात जो है वो सिर्फ किसी नकद अमाउंट की सूरत में देना ज़रूरी नहीं। आप उन पैसों से किसी को मेडिसिन लेके दे सकते हैं, किसी के घर राशन डला सकते हैं। आप किसी भी सूरत में वो ज़कात के जो पैसे हैं इस्तेमाल कर सकते हैं। हम सब अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें नेक अमल करने और इस्लाम के असूलों पर चलने की तौफ़ीक अता करे।